हरदोई में सपा कार्यालय पर नवनियुक्त अल्पसंख्यक प्रदेश उपाध्यक्ष का हुआ स्वागत, बोले करेंगे जिम्मेदारी का निर्वहन। हरदोई में सपा कार्यालय पर नवनियुक्त अल्पसंख्यक प्रदेश उपाध्यक्ष का स्वागत हुआ है। उन्होंने कहा कि जो जिम्मेदारी सौंपी गई है उनका निर्वहन करेंगे, अल्पसंख्यकों के लिए काम करेंगे और पार्टी की नीतियों पर आगे बढ़ेंगे। लेकिन उनसे जब पूछा गया कि आप कोविड 19 के नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं और मास्क नहीं लगाए हैं, तो उन्होंने बड़ी ही सरलता से मास्क मंगाकर लगा लिया। आप भी सुनिए।
समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री माननीय अखिलेश यादव जी के निर्देश पर, माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी के निर्देश पर, माननीय शकील अहमद जी के, शकील अहमद जी ने मुझे प्रदेश उपाध्यक्ष अल्पसंख्यक सभा का बनाया है। मुझको समाजवादी पार्टी की मजबूती करना है, को संगठन को मजबूत करना है और हरदोई में, हरदोई जनपद में आठों विधानसभाओं पे काम करना और आठों विधानसभा जिताना का इरादा है।
अच्छा, सभी दल जो है अपने यहाँ जो है अल्पसंख्यक को लाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे में आप क्या प्रयास स्पेशल करने वाले हैं?
देखिए, समाजवादी पार्टी में हमेशा अल्पसंख्यक का जो एक वर्चस्व रहा है वो रहेगा, क्योंकि और कोई पार्टी कहीं समाजवादी पार्टी के अलावा और कोई दिखाता ही नहीं अल्पसंख्यक को, ना आगे बढ़ाने का काम करती है। क्यों समाज नहीं, और भी अन्य पिछड़ा वर्ग के दलित लोग सभी को जोड़ने का काम करते
और अल्पसंख्यक के अलावा? अच्छा सर, एक चीज़ और बता दीजिए, कोविड 19 को लेकर के लगातार नए प्रोटोकॉल जारी हो रहे हैं, ऐसे में आप लोग मास्क नहीं लगाए हैं, क्या कहेंगे?
मास्क तो हम लगाए थे, अभी यहीं उतर के गिर गया, आपने देखा होगा।
दावा नेता नेता आजम खान अभी जेल में उनके उनको छुड़ाने के लिए बाहर लाने के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं? चुनाव नज़दीक है।
आपने देखा है कि हम लोगों ने धरना प्रदर्शन किया, रोड पे निकले, बहुत कुछ किया, उठा के हम लोगों तक को बंद कर दिया गया। कई बार आपने यहाँ पे हरदोई में भी देखा होगा, हम लोगों ने धरना प्रदर्शन सभी कुछ किया।
आगे क्या रणनीति है?
आगे हम लोग समाजवादी पार्टी के माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के निर्देश का इंतजार करेंगे, जो माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी निर्देश देंगे वो हम लोग काम करेंगे।